Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Central University of Punjab का जो फर्स्ट प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आया है फॉर MA Sociology, और इसके साथ साथ हम लोग रिफंड पॉलिसी के बारे में भी बात कर लेंगे और फ़ी के भी बारे में बात कर लेंगे, क्योंकि अभी वो पूरा टाइम चल रहा है जहाँ बहुत सारे स्टूडेंट बहुत सारे अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो कौन सी यूनिवर्सिटी में आपका कितना रिफंड होगा नहीं होगा ये भी एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फ़ी ये सारी यूनिवर्सिटी का अराउंड टेन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड हो जाता है। सो, सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि फोर्टीन ऑफ मई को ये रिलीज़ हुआ था प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, और फिफ्टीन तक में आपको जो है फ़ी पे करना है। अगर आप फ़ी पे नहीं करते हैं तो आपकी सीट जो है किसी दूसरे को दे दी जाएगी। और अगर आप टोटल देखते हैं तो जितने भी कैंडिडेट का लिस्ट में नाम आया उसका फिफ्टी परसेंट ही उस कैटेगरी में नाम के अकॉर्डिंग जो है सीट्स हैं। तो अगर मान लीजिए ट्वेंटी सीट है किसी कैटेगरी में, तो यानी टोटल जो है फोर्टी कैंडिडेट का जो है लिस्ट में नाम आया है। सो that आप, और ये सभी फोर्टी, फोर्टी कैंडिडेट को जो है अप्लाई करना है। उसमें से कुछ लोग नहीं अप्लाई करेंगे तो नीचे वाले सीरियल मेरिट लिस्ट के अनुसार से जो है वो अपग्रेड होते चला जाएगा। सो, सबसे पहले अगर हम लोग बात कर ले कर लेते हैं रिफंड पॉलिसी के बारे में, तो फिफ्टीन डेज और more before formally notified last date of admission. और अभी ये आपका मई जून तक पूरा लास्ट डेट ऑफ एडमिशन जो है मई जून में ही आएगा, क्योंकि अभी ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई है, सेकंड आनी है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ, तो लास्ट ईयर भी अराउंड सेवन्थ मेरिट लिस्ट तक जो है नए नए लिस्ट आए थे। So last date of admission अगर मान लीजिए फर्स्ट ऑफ या थर्टी एथ ऑफ जून भी हो जाता है, तो उससे फिफ्टीन डेज पहले तक तो आपको पता चल ही जाएगा कि आपको कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है, क्योंकि जून के बिगनिंग में सारी यूनिवर्सिटीज़ का लगभग हंड्रेड परसेंट सारी यूनिवर्सिटीज़ के जो हैं वो मेरिट लिस्ट आ जाएंगे, तो आपको डिसाइड करने में फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। सो, यहाँ पे आपको नाइन्टी परसेंट चांस है कि आपके हंड्रेड परसेंट रिफंड हो जाएंगे। और वहीं जो आप लास्ट में देखिएगा कि फाइव परसेंट फ़ी जो है डिडक्ट हो जाएगा जस्ट इन केस कि वो प्रोसेसिंग फ़ी के रूप में, तो मान के चले कि फाइव हंड्रेड टू सिक्स हंड्रेड जो है आपका रिफंड होगा। क्योंकि अगर आप टोटल फ़ी की बात करते हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर के लिए इंक्लूडिंग एडमिशन फ़ी जो है आपको fourteen thousand eight hundred seventy five ही पे करना है। तो उसका फिर आप अगर फाइव परसेंट निकालते तो रफली सिक्स सेवन हंड्रेड निकल कर आएगा, ठीक है। और वहीं अगर सेकंड सेमेस्टर एक बार हम लोग टोटल सा, सारे सेमेस्टर्स की फ़ी की बात कर लेते हैं, आप चाहे एमए में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, एमएससी में Geography में आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो सेकेंड सेमेस्टर का six thousand two hundred fifty five hundred twenty five है, थर्ड सेमेस्टर का nine hundred four hundred twenty five है, और वहीं फोर्थ सेमेस्टर का six hundred five hundred twenty five जो है ये टोटल आपको फ़ी पे करना है। और फील्ड विजिट ट्रेनिंग के लिए जो है सेपरेटली वो डिपेंड करता है कि आप कौन से कोर्स में एडमिशन ले रहे हो, उस कोर्स में फील्ड विजिट ट्रेनिंग है या नहीं है, तो उसके लिए आपको सेपरेटली जो है फिफ्टी फाइव हंड्रेड पे करना है। तो सभी को टोटल को ऐड करते हैं तो रफली अराउंड thirty seven hundred thirty seven thousand के लगभग जो है आपको टोटल फ़ी पे करनी है, अगर हम लोग यहाँ पे आप ये चारों सेमेस्टर्स के फ़ी को ऐड कर देते हैं। अब हम लोग फाइनली बात कर लेते हैं कट ऑफ के बारे में। सो sociology की अगर हम लोग बात करते हैं, जो फर्स्ट कैंडिडेट था जिनका हाईएस्ट स्कोर आया था उनका था स्कोर था 290। अब 290 से एक बार कंपेयर कर लेते हैं कि कितने स्कोर तक के स्टूडेंट्स लोगों ने अप्लाई किया है। तो जनरल कैंडिडेट में जो फर्स्ट कैंडिडेट जिसने अप्लाई किया है तो उनकी स्कोर है 265, शेड्यूल कास्ट में 154, शेड्यूल ट्राइब में 170, ओबीसी में 203 और ईडब्ल्यूएस में 47। अब आप यहाँ पे 47 कहिएगा कि सर ये तो बहुत कम मार्क्स है, इसलिए क्योंकि ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट ने अप्लाई नहीं किया। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने वाली बात है कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, मान लीजिए किसी का 150 होगा, अब उनको लग रहा होगा कि यहाँ पता नहीं मुझे यहाँ पे एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उन लोगों ने अप्लाई नहीं किया। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में तो आप फटाफट जाके सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर दीजिए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर लास्ट कैंडिडेट के मार्क्स देखते हैं तो यहाँ पे एक इसने जो है एक ही कैंडिडेट ने अप्लाई किया था, इसलिए फर्स्ट एंड लास्ट। अब देखिए सीट्स भी एक है एक, यानी इनको जिसने भी अप्लाई किया ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में sociology में, उनको तो हंड्रेड परसेंट जो है यहाँ पे एडमिशन भी मिल जाएगा। अब यहाँ बात करते हैं लास्ट कैंडिडेट का, तो ई जनरल कैटेगरी में 163, शेड्यूल कास्ट में 83, शेड्यूल ट्राइब में 94 और ओबीसी में 119। तो टोटल जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में जो नाम आए हैं टोटल कैंडिडेट के, तो जनरल के 27 स्टूडेंट्स के नेम रिलीज इन लोगों ने किया है। वहीं अगर हम बात करते हैं शेड्यूल कास्ट का तो 7 है, शेड्यूल ट्राइब का 6 है और और ओबीसी का जो है टोटल 18 कैंडिडेट्स के नाम इन लोगों ने जो Central University of Punjab है रिलीज किया है। वही वैकेंसी की बात करते हैं, कितने अवेलेबल सीट्स हैं, तो जनरल कैटेगरी के लिए 13, schedule caste 4, schedule tribe आपके 3 हो जाते हैं, ओबीसी के 9 हो जाते हैं और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के 1 हो जाते हैं। तो ये हो जाता है आपका सीट डिस्ट्रीब्यूशन या सीट मैट्रिक्स भी आप इसको बोल सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मान लीजिए अगर आपका नाम नहीं आया है और आपने Central University of Punjab में अप्लाई किया है, तो यहाँ से आपको एक आइडिया लग जाएगा कि लास्ट कैंडिडेट ने कितने मार्क्स पे अप्लाई किया है। तो वो आपको चांसेस हैं कि अगर मान लीजिए यहाँ पे 10, 15, 20 नंबर कम भी हैं तो चांसेस हैं कि नेक्स्ट वाले जो मेरिट लिस्ट आएगी उसमें आपके नेम आ जाएंगे। और देखिए अभी तक मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपने अलग अलग दो तीन दो तीन सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे पंजाब है, गुजरात है, राजस्थान है, इन सब में आपने अप्लाई नहीं किया है, हिमाचल प्रदेश अप्लाई नहीं किया है, तो प्लीज़ अप्लाई कर दें, सो that आपको जो है एटलीस्ट अगर आपकी स्कोर अच्छी नहीं है कि आपको jnu है डीयू में मिल सके, तो एटलीस्ट ये सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में तो एडमिशन आपको मिल ही जाएगा। और एडमिशन रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप लोग eight four four eight eight seven eight eight में four nine पे कॉल या मैसेज करके आ, सारे अपने क्वेश्चंस क्वेरीज ये आप लोग पूछ सकते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन होता है वो सारा हम इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते चले जाएंगे। और अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें, सो that जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो सारा आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक कर लें। So thank you and wish you all the very best.